Welcome back to our channel. Himachal Pradesh में नई गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। नई गवर्नमेंट जॉब्स के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। सैलरी साठ हज़ार के करीब आप लोगों को दी जाएगी। चैनल के ऊपर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करें। सबसे पहले आप लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट news SJVN में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फील्ड इंजीनियर, फील्ड इंजीनियर में civil field engineer, mechanical field engineer, electrical field engineer, environment और फील्ड ऑफिसर की वैकेंसी रहने वाली है। टोटल 80 वैकेंसीज यहाँ भरी जाएंगी। अगर आपकी आयु 18 वर्ष से ज़्यादा है और 30 वर्ष से कम है तो आप इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। बहुत बढ़िया जॉब अपॉर्चुनिटी है। सैलरी आपको साठ हज़ार दी जा रही है। SJVN की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपको जाकर अप्लाई करना है। ये ऑल इंडिया जॉब वैकेंसी है। हिमाचल के कैंडिडेट के साथ साथ यहाँ पर सभी स्टेट के कैंडिडेट जो है वो आवेदन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी की अपडेट देख सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ तो आपका पहले कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट होगा। कंप्यूटर के ऊपर आपका टेस्ट होगा। S J V N dot N I C dot in ये ऑफिशियल वेबसाइट है SJVN की। यहाँ पर जाकर आपको अप्लाई करना है और 10 जनवरी 2023 से पहले आप इन वैकेंसी के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हिमाचल के वह युवा जिन्होंने कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षाओं के लिए फॉर्म भरा था और जोर शोर से तैयारी कर रहे थे, उनके लिए बहुत ही दुखद समाचार है। ये हिमाचल में बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि बार बार यहाँ पर पेपर लीक होते रहते हैं और जो हमारे युवा हैं जो इन नौकरियों के लिए आवेदन करते हैं उनको जो है वो मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। JOA के पीछे की चार पाँच परीक्षाएँ जो हैं वो ऐसे ही लटकी पड़ी हैं। एक और परीक्षा रद्द हो गई है। आपका इस विषय में क्या कहना है मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताएं। JOA के पेपर लीक होने के साथ साथ कर्मचारी चयन आयोग भी एक्शन में आ गया है, सरकार भी एक्शन में आ गई है और उन्होंने अपनी आगामी जो परीक्षाएं हैं, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस होनी थी, ये सारी प्रोसेस सरकार के अगले निर्देश आने तक फिलहाल स्थगित कर दी हैं। जेबीटी स्टेनो इंस्ट्रक्टर हजारों ही जो भर्ती हैं जो फिलहाल के लिए स्थगित हो गई हैं। कैबिनेट मीटिंग की बात करें तो जनवरी माह में कैबिनेट मीटिंग हो सकती है, मंत्रिमंडल का गठन पूर्ण हो सकता है और ऐसे में जो लोग NTT ड्राफ्ट का इंतजार कर रहे हैं, MTW की जो रिव्यू कमेटी है उसकी रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं, ओल्ड पेंशन का इंतजार कर रहे हैं, महिलाएं पंद्रह सौ रुपये का इंतजार कर रही हैं, इन सारी बातों के ऊपर बड़े अपडेट सामने आ सकते हैं। मल्टीटास्क वर्कर इंटरव्यू फिलहाल के लिए जो है वो रोक दिए गए हैं। रिव्यू कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद ये भर्तियां मुझे लगता है आगे बढ़ेंगी। जिन लोगों को ज्वाइनिंग मिल गई है उन लोगों की नौकरी जो है वो सुरक्षित रहेगी, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये सरकार के फैसले के ऊपर ही निर्भर है कि ये मल्टी टास्क वर्कर भर्तियाँ, कुक और हेल्पर की भर्तियाँ आगे किस तरह से बढ़ पाएंगी। आप लोगों की इन सब विषयों के बारे में क्या राय है मुझे कमेंट करके आप लोग जरूर बताएं। Show support, like, share, subscribe to our channel for more updates. Thanks for watching.